अर्शीर नर्सिंग ने आपका एख मार्फिर सागत है आज बात करते हैं एपने बेट सोर की या इसी को अपने बोलते हैं अज आएayan किसी को अपने अपने खालते हुआ ड़ासरी प्रेशर नाम देते हैं दीखिए और की मतलू हो जाएगी ब्लड्स टोनी में किसे से क्या हो जाएगी सो जाएगा तरहाँ पर क्या होजाएगा बन्ट फॉर्मेशन हो जाएगा उस कंडिशन को अपने क्क भोले आप ठीक है सबसे देखें बात करें अपने बैट्ट सोर की दोबारा बता देता हूं थोड़ा सा ज्यादा है पढ़ने के ही चुट भी नहीं एंट सो डेक्ट पर श देखी कॉंड कुन कुन ने प्रॉजिशन में प्राइब पर होता है और प्रेशब पढ़ेगा बोड़ी प्रॉमिन वो रहता है प्रेशर ये बात आप यादाओ लो मैन कारण का होगा प्रेशर और दूसरा मोने की वज़े से भी क्या हो सकता है वैट सो होने के चांस है लेरा रिस्कुर्ट क्या होगा माल पेशंट में ज़्यादा रहेगा चांस वैड़ अनिक कंडिशन में भी और उन्वारि है डाइगनोसिस की मैं बात करूं तो इसके लिए एक scale होता है उसको अपने बोलते हैं inань क्या बोलते हैं और बात करते हैं अपने प्रेसर पॉंट के मतलब अध Marcus puis से जो टेंद supाइन पोजिशन में हैं सुपाइन पोजिशन में तो उस time कॉन कॉन से प्रियस पॉइंट होगे जहां पे ज़ गटा है जहां पर प्रिसर लग सकता है देखियो अक्सिकुटल एरिया और सक्यपुलब कर लगो आ प्रॉजिशन कोण कोण से रहेंगे और यह आप यादर लो इयर चीक्स बैस्ट इन देपी मेल जनाटर गरें देमेल नी और तो अब आपको यह पोजिशन नहीं पता है तो फिर भई आप तियारी करना चोड़ दो चाहें आपको पता नहीं है सुपाइन पोजिशन कैसे होती है तो फिर भाई सूपर उपर माउथ उपर यह वाला ध्यार अकले ना वाई और प्रॉण मतलब पेट के बल ठीक है लैटरल मतलब साइड में यह बात आपको यादर नहीं ठीक है भाई सब बात करते हैं डिगरी टाइप सब स्टेज ऑफ बैट सोर की जितना जल्दी आपको यह बात को यह ढबने चाहिए कि सबसे पहले सब्सक्रिशवारा प्सक्रियोगरा को मतनीश चिंचंच क्या अजाएगे बहुत आ जाएगी यह बात आपको यहाद उपनी तो पस्टरी याmar फस्त में क्या होगा only inflammatory sign symptoms show होंगे जैसे उस एरिया पर क्या हो जाएगी वाम हो जाएगा अडिमा हो जाएगा पेन हो जाएगा skin intact रहेगी यह बात आपको याद रखना है कोई भी layer अभी damage नहीं हुई है इस बात का आपको ध्यार अपना है only क्या हुआ है only redness वाम अडिमा और किसकी बात करूँ type second की मैं बात करूँ तो देखे type second में क्या होगा type second में जो epidermis और dermis है वो क्या हो जाएगी breakdown हो जाएगी यह बात आपको याद नहीं होगी लेकिन subcutaneous tissue अभी तक visible नहीं हुए है यह बात आपको याद अपना है ठीक है यहाँ पे भी क्या है pen redness से पीशन आने लग जाएंगे clear up है देखिए epidermis और dermis dermis हो गई वो क्या है second degree है लेकिन subcutaneous tissue अभी विजिबल नहीं हुए third stage की मैं बात करूं third degree की तो third degree type of bed short में क्या होगा epidermis भी गई dermis भी गई और completely subcutaneous tissue भी visible हो गई मतलब तीनों ही गई कि कौनसी epidermis dermis और subcutaneous tissue क्या हो गई visible हो गई थर्ड में और fourth and last stage है उसके अंदर क्या होगा epidermis भी गई dermis भी गई subcutaneous tissue भी डिमेज हो गई अब क्या है जो bone muscle tendon वो अपने को दिखने लग जाएंगे visible हो जाएंगे उस stage को अपने क्या बोलेंगे तो four stage of bad soul clear अब यह बिल्कुल simple तरीके से आप याद एकने ना फस्त में क्या होगा फस्त में कोई भी layer क्या है डिमेज नहीं होगी कोई भी layer damage नहीं रही इंटेक्ट रहीगी क्या रहीगी फस्त में क्या रही फस्त टेज में skin की जो layer है वो इंटेक्ट रहीगी second में क्या होगा second में epidermis और dermis चाहेगी लेकिन subcutaneous tissue visible नहीं होगे third में क्या होगा epidermis भी गई dermis भी गई और सब्कुरिनिस टिश्यू क्या होगे visible होगे third में क्या होगे epidermis गई dermis गई सब्कुरिनिस गई और इसके बादे muscle और bone भी विजिबल होगे clear up again next अपने बात करते है assessment of bed shore bed shore का assessment कैसे करते हैं तो मैंने बता दिया था आपको कौन सा scale use करते है कौन सा bread and scale देखिए जितना अच्छा पढ़ोगे उतना आपके लिए बैटर है बार बार revision बहुत जरूरी है वैसा आप revise नहीं कर पा रहे रिविजन नहीं कर पा रहे तो बहुत गलत बात है revise करना बहुत जरूरी है बार बार याद करना बहुत जरूरा है simple simple जो question होते हैं और वहां से आप exam में पीछे चले जाते हैं clear असेस्मेंट की मैं बात करूं बैटर सोर के तो देखिए bread and scale मैंने बताया था minimum जो पॉइंट रहेगा 6 और maximum रहेगा 23 clear है इसके component क्या होंगे MS Fane आपको याद एकना है क्या याद एकना है MS Fane मतलब M से moisture, M से moisture, S से sensory, S से sensory perception और F से friction, F से क्या आजाएगा friction, A से क्या आजाएगा activity, N से क्या आजाएगा nutrition तो यह आप formula याद एकना MS Fane, cleare up, आपने काते हैं की म는 Moisture की में बात करों Moisture में, 1–4 होगे, Desmond, Soko, activity, a 4 एकना होगे एक निर्चे वीच does नमब, nutrition म में और, neutrality में और,誉त्धान और nands आफे इसकी आफ़ोगे और से आइंवे एक जो के इसे आफ़ोगे, काउंट कर लीजी का टॉटल कितने होगे चार चीकर चोवीस और यहां पर क्या फ्रिक्शन में काउंट कम हो गया 23 और यह कितने और नो है और नो से कम आ रहा है और नो से कम आ रहा है तो वह रही हाइशिक आफ बैच बैच सोब बहुत ज़्यदा रिस्क में सब्सक्राइब और जब कि 19 या ज़्यादा क्या रहे हैं नंबर आरे हैं तो नो रिस्क आप याद रख लेना उल्टे से लग जाना बाई 19 लग जाना 19 क्या है नॉर्मल है अंद्रा से 18 क्या है माइड है ठीक है भाई साब 15 से 18 क्या है माइड है 13 से 14 क्या है moderate है और बाई साथ गया हर नौ से कम क्या है very high risk क्लीर है भाई याद रख लोगे बहुत ही simple तुक्षैंस से यादॉ mujeres Vou do not get the red andер कि दिया था है यह यहां से कुछेंगे कि सब्सक्राइब तो बताइए क्या है माइल्ड रिस्क और तीरह से चोदा रहा है यूज करना है यूज क्या करने एर एड वाटर मैट्रस करने प्रापर फीजिलोजिकल मसाज इंसे ब्लेट स्क्राइब पॉड़र तु ड्राइड पीशन्ट यहां पे पॉड़र अप्लाई करना है ड्राइदा पीशन्ट थिपोडर कैसी अप्लाई करना वह मैं आपको बता आपको वौर बेता है यहां पर पाउडर पॉंटर एंटिकेटर है यह लाइंग बलता है यहां पर देख्टी गारेंगा ट्रीक्मेंट रूमेंजमेंट में रहेंगा बिटादिन आपको वॉइड करनी है इसके अंदर बैट सौर के उपडिक क्या रहेगा हाई प्रोटीन डा बात करते हैं तो अब बात करते हैं अब बात करते हैं ग्रेयन और सुगर भी आप यूज़ कर सकते हो ब्रड के उपर मौस्ट रखने के लिए जो कि अब्जोर्ब कर जाएगी एस्टो को और ड्राइ रखेगी बंड को पाउडर कॉंटर इंडिकेटर बिटर इन भी कॉंटर इंडिकेटर राइट एप्लिकेशन भी आप यूज कर सकते हो किसको ड्राइ रखने के लिए बंड को सो वाट इस से क्या होगा जो होगा क्या होगा है जो हुद उस्पावर से चुमेटर आपकर करना करना थेक हैde कि heb बाइसा बिल्कुल ट्रीके City छीज करने पोजेशन को बार बार एर मैट्रस यूज़ करने हैं प्रॉपर मसाज करनी है लेकिन यह ध्यान रख लेना पाउडर अप्लाई नहीं करना है बेटा डिन अप्लाई नहीं करना है नुट्रिशन प्रोटीन जिंक विटामिन C देना है ग्रेम डेटर सुगर भी यूज़कर टॉपिकल को थैंक यू फोर जोनी इस क्लास जदा टाइम हो गया वारा में